तो वो दर्द तो हम भूलेंगे ही नहीं। उसको पेड़ पर लटका के पहले हैंग किया, उसके बाद उसकी आइज़ उन्होंने निकाली।
मुझे इतना शौक हो गया, मैंने कहा आप क्या बोल रहे हो? उसने कहा नहीं, मैं नहीं चाहता कि तेरे बच्चों को कुछ होगा।
उन काफिरों ने जो हमारे साथ किया है वो भगवान इस धरती पे किसी के साथ न करे।
ऐसा सिचुएशन होता था जो ऑर्डिनरी आदमी भी हम हिंदुओं के पीछे ऐसा पड़ा रहता था कि हम इतना डर जाते थे कि पूछो मत।
इंडिया अगर मैच जीता था तो पत्थर पंडितों के घर पे पड़ते थे, इंडिया अगर मैच हारता था तो पत्थर पंडितों के घर पे पहनते पड़ते थे।
पीछे क्या हुआ है, आगे क्या हो सकता है, जब तक देश का नौजवान आज का सतर्क नहीं होगा तो ये कल दोहराया जा सकता है।
उस रात की वारदात को, उस मंजर को याद करते हैं तो रूह कांप उठती है, बोलते समय ज़ुबान लड़खड़ाने लगता है, आंखों में आंसू बहने लगते हैं। और ऐसे में कुछ और लोगों का अगर हम दर्द जानें, सर क्या नाम है आपका?
मैम मेरा नाम अरविंद भट्ट है।
अरविंद जी, आपने किस तरह से उस पल को झेला था और जब कश्मीरी पंडित आज उस दर्द को याद करते हैं तो आपको कौन सा मोमेंट याद आता है?
मैं आपको बताता हूँ मैम, एक्चुअली जब हम वहाँ पे भाग भागे थे वहाँ से तो एक एक इंडिविजुअल स्टोरी भी है और एक जो बड़ा पर्सपेक्टिव है इसका। मैं स्कूल में था, we were teenagers, तो मैं आपको ये बता सकता हूँ कि हम लोगों को ये इंप्रेशंस कैसे आते थे that we are not wanted here. अगर थोड़ी सी एक एग्जांपल आपको दूंगा, आप लोग अगर इमेजिन कर पाएँ, अगर कहीं पे इंडिया पाकिस्तान या किसी और चीज़ का मैच होता था, इंडिया अगर मैच जीता था तो पत्थर पंडितों के घर पे पड़ते थे, इंडिया अगर मैच हारता था तो आ, आ, पत्थर पंडितों के घर पे पहनते पड़ते थे। अगर हम Kashmir Files की परिप्रेक्ष्य से हम बात करें, मैं ये बोलता हूँ कि सब लोग, पूरी कम्युनिटी, हम लोग कृतज्ञ हैं विवेक जी के, आप लोगों के, जिन्होंने बार बार ये चीज़ें देश के सामने लाई, स्पेशली india tv है और भी चैनल्स हैं। मैं आपको बताता हूँ, ये जो हम लोग उसमें देख रहे हैं, मैंने ये मूवी कल देखी, जो हमने मूवी में देखा है मैं वो सिर्फ मेरे ख्याल से चार से पाँच परसेंट चीज़ें ही बाहर निकल के आई हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं जो अभी भी दबी हैं। मुझे ये तो एक टाइम का एक वो लिमिटेशन होती है, किसी डायरेक्टर या क्रिएटिव बंदे वो नहीं दिखा सकते। आप ये अंदाज़ा लगाओ, जब हमारे औरतों के रेप हुए, जब हमारे आदमी मारे गए, जब हमारे मर्द मारे गए, जब वहाँ पे ऐसे नारे लगे कि आप लोगों को, कश्मीरी हिंदुओं को यहाँ से जाने दो, आप लोग चले जाओ, अपने पीछे अपनी बेटियाँ और औरतें छोड़ जाओ, वो साइकोलॉजिकली हमारे लिए कितना ट्रॉमेटिक होता होगा। जनवरी एटीन्थ और नाइनटीन्थ की रात को पूरे Kashmir वैली में जितनी मस्जिदें थीं, सब लोगों को अपने अपने मोहल्ले से सब लोगों को मस्जिदें में मस्जिदों में बुलाया गया और वहाँ पे ये डिफिनिंग साउंड जो होती है स्पीकर्स की रात भर चलती रही और वहाँ पे गाने चलते गए, जिसमें जिसका मीनिंग ये होता था कि यहाँ पे निज़ाम मुस्तफ़ा चलेगा, यहाँ पे जो भी रहेगा उसको अल्लाह अकबर बोलना ही पड़ेगा, अगर जो नहीं रहेगा he has to leave this place. सब लोग अपने घर बार छोड़ के, किसी के भाई अपने भाई को नहीं कुछ बता पाया। लेकिन उसके बाद की स्टोरी ये आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा। उसके बाद मैं थोड़ा सा एक मिनट आपका और लूँगा, आपको पता लगेगा जब हम कैंप्स में आए ऐसा भी नहीं था कि हम लोग बिल्कुल ही गरीब थे, सारे लोग बिल्कुल ही सड़क पे ऐसे पड़े हुए थे, ऐसा नहीं था। Kashmir में almost seventy seventy five percent people were well off. हम लोग अपना खाना पीने का गुजारा कर लेते थे। कैंप्स में आने के बाद हमारे पास ना तो रहने के लिए कोई जगह थी, हमारे पास लोगों के पास टॉयलेट्स नहीं थे, और वो सिचुएशन आज बत्तीस साल के बाद जब हम आपके पास आए, ऐसे भी अभी भी हमारे कैंप्स ऐसे ही हैं जम्मू में, जो मैं आपके द्वारा, अगर मेरी ये बाइट आती है स्क्रीन पे, टीवी पे, मैं बताना चाहता हूँ अपने होम मिनिस्टर साहब को कि सर अभी भी हमारे बहुत सारे कश्मीरी भाई उन्हीं सिचुएशन में आज भी रह रहे हैं। बिजली के बिल नहीं पे कर पाते, उनकी बिजलियाँ कट जाती हैं, लोग अभी भी वैसे ही मर रहे हैं। तो अभी हमारी वो जो स्ट्रगल है वो ख़त्म नहीं हुई है। This is just the beginning. मैं बोलता हूँ चलो अब सारा भारत जाग गया है, सब लोगों को पता लग गया है, हम हमारे कारण बाकी लोगों को जागना चाहिए। We should not let this happen. So there are so many stories, तो I will not take it much of time. I can tell you in in hours together, so many things to say.